नमस्कार कैसे आव सब उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे क्योंकि आज कर ठीक रहना फुश रहना सबसे मुश्किल काम हो गया है क्योंकि कोई ना कोई परेशानी हमें इस सामें गेरे रहती है कभी बारिवार एक समस्या तो कभी आफिस की परेशानी या फिर कभी अपने प्रेवी के बिच्छनने का दर्ड दुस्त वाज का हमारा विकास का रिक्रम हमारी माताओ बेहनों के लिए है जो कहती है कि हम अपनी परेशानी को हाई करना चाहती है लिखिन हम कहीं बाहर नहीं जा सकती कोई सामकरी एकत्रित नहीं कर सकते तो आज असी माता बेहनों के लिए मैं एक ऐसा अच्छू कुपाई लाई हुए जिसे अपना तरबो अपनी परेशानी से निजात पा सकती है उनका प्रेमी किसी और के चंगुल में फस गया है या उनका पती उनकी तरफ से इस परेशानी का हथ चंद मिन्टों में बिना किसी सामगरी के कर सकती है कैसे आईए मैं आपको बताती है कि आखिर ऐसा क्या करना है कि बिना किसी सामगरी के और बिना ज्यादर समय बरबाद कर रहे हुए सिन्फ और से चंद मिन्टों में आपके रोज मर्रा के काम करते हुए आप इस विधी को कर सकती हैं और आप अपने पती को, अपने प्रेमी को अपने पास इस तरह से अपने प्यार में वांद कर रख सकते हैं कि वो ताव उम्र आपसे दोर नहीं जाएगा लेकिन अपनी बेहनों को मैं एक बास ज़रूर बता दो कि ये विधी बहुत ही प्रचन्द है ये विधी और इसमें जो मंत्र है वो बहुत ही सिद्ध मंत्र है इतना सिद्ध मंत्र कि इसके मत्र उच्चारण से ही आप ये परिशानी दोर हो जाएगी आपका प्रेमी पती आपके पास लॉट आईगा और इसको कुल भी तोड़ नहीं है कोई भी तांतरी, कोई भी मौलवी इस वीधी को तोड़ नहीं सकता इसकी मंतर का तोड़ नहीं कर सकता अगर आपने एग बार इस वीधी को किसी के उपर अपना लिया किसी के उपर इसका प्रियोग कर दिया तो फिर आपको दोबारा किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये सारी उम्रे के लिए आपका हो कर रहे जाएगा आप जिस पर भी इस विधी का प्रयोग करेंगे चाहे वो आपका पती हो, चाहे वो आपका प्रेमी हो इस दुनिया के कोई भी ताकत उन्या आपसे दूर नहीं कर सकती तो इसलिए इस बात का प्रयोग खास तोड़ पर बहुत ही सोच समझ कर कीजेगा करने आपको आकल सर हो जिसको आप प्यास समझ बैठी हो तो सिर्फ और सिर्फ अपने जीत पूरी करने के लिए इस विधी का प्रयोग मत कीजेगा क्योंकि फिर आप ही परेशान हो रहे होंगे और कोई ऐसा तरीका डून रहे होंगे जिससे वो व्यक्ति आपसे दूर हो जाए जो कि मुम्किन ही नहीं है इस तरे इस विधी का प्रयोग बहुत ही सोच समझ कर कीजेगा तो आएए और बहुत ही सास मन से इस विधी का प्रयोग कीजेगा मत में कोई महल नहीं रखेगा किसी के प्रती कोई ड्वैस नहीं रखेगा सच्चे भाव से अपने इसको याद कीजेगा और इस विधी का प्रयोग कीजेगा इस मंत्र को जो मैं आपको बताऊंगी उसका उप्चारण पूरे भाग से कीजेगा और हाँ, एक बात का ध्यान रखेगा कि जब आप ये विधी कर रही हो तो आपके दिवाग में सिर्फ वस्टिस वही विधी हो जिसके आप ये विधी कर रही है जिसको आप अपने वश्ट में करना चाहती है अजर वो व्यप्ति आपकी मन में है और आप उसका ध्यान कर रही है आपकी आँखों में उसकी छवी आपको साफ साफ दिख रही हो जब इतना आप ध्यान उसका करिएंगी तो आपको इस विधी को अंजाम देना है आपको राद्री के समय अपने पैर पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिस व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहती है जिससे आप बहुत प्यार करती है सदा के लिए अपने पास रखना चाहती है और इस व्यक्ति का नाम अपने पैर पर येसने के बाद आपको पेशाप करने के जाना है और उसी समय एक मंत्र का 51 बार उच्चारल करना है जो मंत्र है जैसी आप इस विदी को लगातार 11 दिन करेंगे बारने दिन आपका प्यार आपका पती आपके पास लोड़ पाएगा और फिर आप से कब भी दोर नहीं जाएगा बस्ता इस दुनिया में एक ही प्यार ही तो है जिसे हम अपना कह सकते हैं एक ऐसा साथ हम चाहते हैं कि सारी हुम्रे हमारे ही है हमारे साथ हमारे परिशानियों को समझे हमें सहारा दे और इप दुसरे के साथ के साथ प्यार के साथ यह जीवन भी जाए तो इस आसान सी और फ्रचन विठी को अपना कर अपने प्यान को अपने पास लाइए और बे समधान करके आप ठक गई हैं तो आप उस समस्या का समधान हमारी गुरुजी द्वारा प्राप्ट कर सकती है गुरुजी का नमबर नगातार आपको अपकी स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है तो बिना समय बरबाद करें फोन उठाए गुरुजी को फोन करें क्योंकि ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समधान गुरुजी के पास नहीं है फोन कर अपनी समस्या का समाधान पाई और अपनी जीवन को फुशायर बना के जर्माता दी